हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसी हैं आप सभी? मैं हूं आपकी दोस्त वृंदा, एक बार फिर आ गई हूं आप सबसे बातें करने के लिए। फ्रेंड्स, वक्त बदल रहा है, हमारी आदतें भी वक्त के साथ बदल रही हैं, हमारे तौर तरीके, पहनावा, सब कुछ सब कुछ वक्त के साथ बदल रहा है। हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, खान पान के तरीके, हमारी पसंद नापसंद, यहाँ तक कि हमारी प्रायोरिटीज़ भी बदल रही हैं। और कहीं ना कहीं सही भी है कि समय के साथ कदम मिलाने के लिए अपने अंदर बदलाव लाना ज़रूरी है। हमें बदलना बेहद ज़रूरी है ताकि वक्त के साथ चल सकें। पर फ्रेंड्स, एक अहम बात जो आत्मविश्लेषण करने की है कि कहीं बदलते हुए वक्त के साथ हम अपने रिचुअल्स को तो भूलते नहीं जा रहे, कहीं अपने संस्कारों की जड़ों को तो भूलते नहीं जा रहे, कहीं हमारे अंदर से हमारी संवेदनाएं तो लुप्त नहीं होती जा रही। इन चीज़ों पर भी विचार करने की ज़रूरत है। बदलाव का अपने अंदर आना लाजमी है और आना भी चाहिए, पर एक बार बैठकर सोचने की ज़रूरत ज़रूर है कि कहीं अपने संस्कारों को, अपने तहजीब को हम पीछे तो नहीं छोड़ रहे बदलते वक्त के साथ, कहीं नैतिक मूल्यों को तो नहीं भूल रहे इस बदलते वक्त के साथ। आगे बढ़ने की दौड़ में कहीं अपने अंदर मानवीय संवेदनाओं को शून्य होते तो हम नहीं पा रहे। तो शायद मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों को भी कहीं ना कहीं पीछे छूटता हम ज़रूर पाएंगे। ये बात सही है कि हम बहुत व्यस्त रहते हैं, अधिकांश हम में से वर्किंग विमेन्स हैं, समय का अभाव रहता है, घर, बाजार, वर्क प्लेस, परिवार, बच्चे, सब में सामंजस्य बिठाना, सबको एक साथ लेकर चलना थोड़ा सा कठिन तो है। लेकिन सखियों, फिर भी अपने अंदर संवेदनाओं को जीवित रखना, संस्कारों को जीवित रखना, अपनी तहजीब को जीवित रखना भी बेहद ज़रूरी है। क्योंकि यदि हमारे अंदर ही संवेदनाओं की कमी होगी तो फिर हम अपने बच्चों को, बच्चों से इसकी उम्मीद कैसे कर सकते हैं? या आगे आने वाली जनरेशन, यदि उसमें तहजीब की कमी है, संवेदनाओं की कमी है, तो हम उनसे कैसे उम्मीद कर सकते हैं जब हमारे अंदर ही वो चीज़ मौजूद नहीं है। व्यस्तता के चलते इन चीज़ों को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। यदि इन सब चीज़ों को हम नज़रअंदाज कर, करेंगे तो अपनी इस लेगेसी को आगे हम कैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे? अपने बच्चों को संस्कारों की घुट्टी हम कैसे पिला पाएंगे? कैसे उनसे मानवता की उम्मीद हम कर पाएंगे? फ्रेंड्स, क्यों ना हम भी कोशिश करें कि मोबाइल, सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वक्त ज़ाया ना करें। हम अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करें, हम अपने साथ कुछ वक्त व्यतीत करें, अपने आप से बात करें, स्वयं से मुलाकात करें और एक आत्मविश्लेषण करें कि हम कहीं कुछ पीछे तो नहीं छोड़ रहे। क्या हमारे अंदर हमारी वो सारी चीज़ें मौजूद हैं जो हमें स्त्री होने का एहसास कराती हैं? एक बार ज़रूर इस विचार की ज़रूरत है। फ्रेंड्स, लोगों के प्रति सहयोगात्मक रवैया रहना भी ज़रूरी है। यदि हमारे अंदर सहयोग करने की भावना होगी, लोगों के प्रति प्रेम होगा, आदर होगा, समता होगा, सौहार्द होगा, तभी जाकर हम अपनी आगे आने वाली जनरेशन में इन सारी चीज़ों को दे पाएंगे। नहीं तो आगे आने वाली जनरेशन संवेदना रहित हो, अपने आप में गुम होते बच्चे, उनसे हम किसी तरह की शिकवा शिकायतें नहीं कर सकते, किसी तरह की एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते, क्योंकि हम तो स्वयं अपने आप में खोते जा रहे हैं। यदि हमारे अंदर ये सारी बातें मौजूद हैं कि हमारा व्यवहार मधुर है, हम बहुत सॉफ्ट स्पोकन हैं, हम लोगों की परेशानियों को अपना समझते हैं, तभी तो इन बातों को करने के लिए हम अपने बच्चों को या आगे आने वाली जनरेशन को प्रेरित कर पाएंगे और उनका भविष्य सुनहरा कर पाएंगे और हमारे समाज और देश को सही दिशा और दशा दे सकेंगे। समाज में जो इतने क्राइम्स हो रहे हैं, इतनी जो वैमनस्यता फैल रही है, रिश्ते टूट रहे हैं, लोग एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं, शायद उसकी वजह यही है कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर संवेदनाओं का अभाव है। हम अपने नैतिक मूल्यों को भूलते जा रहे हैं। बदलते वक्त के साथ आधुनिकता की अंधी दौड़ में कहीं ना कहीं हम अपने मूल स्वरूप को खोते जा रहे हैं। तो ज़रूरत है एक बार बैठकर इन सारी चीज़ों पर विचार करने की, और यदि हमें लगता है कि ये चीज़ें हमारे अंदर से भी गुम हो रही हैं तो अभी भी वक्त है, एक बार फिर उन चीज़ों का पीछा करें, उनसे दोस्ती करें और उनके अपने व्यक्तित्व में शामिल करें। सिर्फ और सिर्फ अपने आप को बदल कर, अपनी सोच को बदल कर ही हम इस देश को बदल सकते हैं। लोगों को बदलने से अच्छा है हम अपने आप को बदलें, अपनी सोच को बदलें, तब ये दुनिया, ये जहां बेहद खूबसूरत नजर आएगा।
अगले वीडियो को लेकर अपने फ्रेंड से बहुत जल्द होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए मुझे यानी वृंदा को दीजिएगा इजाजत। Bye bye.